कृष्ण चैतन्य प्रभु दासेर अनुदास।
हरे कृष्णा। तो एक बड़ी ही अच्छी स्टोरी है। एक बार एक बहुत ही गरीब किसान होता है, अनपढ़ बेचारा गरीब किसान मेहनत कर रहा होता है अपने खेत में। तो एक बार क्या होता है, उसको अपने खेत में से कुछ चमकदार पत्थर मिलते हैं। तो वो चमकदार पत्थर की पोटली को क्या करता है, अपने बच्चे को खेलने के लिए दे देता है। उसको मालूम मालूम नहीं होता कि वो क्या चीज़ है। उसका बच्चा वो पत्थर को खेलता है, गुलेर के साथ उसको ऐसे मार के फेंक देता है। तो सिर्फ आखिर में एक जो है वो पत्थर बचता है, उसको वो घर ले जाता है। घर ले जाता है तो उसके बाद किसी दिन उसके घर के पास से एक जौहरी गुज़र रहा होता है। तो वो देखता है कि इस बच्चे के पास तो बड़ा ही चमकदार एक पत्थर है। जौहरी देखते समझ जाता है कि ये कोई आम पत्थर नहीं, ये तो बहुत ही पेशकीमती हीरा है, जिसको लाल कहते हैं। तो वो पूछता है उसकी माता से कि ये क्या मुझे मिल सकता है? तो उसकी माता कहती है कि इस पत्थर के बदले में क्या दे सकते हो? तो वो जौहरी कहता है कि इस पूरे संसार की दौलत भी अगर इस पत्थर को नहीं खरीद सकते, अगर पूरे संसार की दौलत भी इस पे लगाई जाए तो उसके पास जितनी भी दौलत होती है वो जौहरी उसको देकर और वो हीरा ले जाता है। जब उस बालक का पिता, वो गरीब किसान घर आता है तो देखता है कि इतनी धन दौलत कहाँ से आई। तो पूछने पर सारी बात जब उसकी माता बताती है तो उसको पता चलता है कि ये इतने अनमोल हीरे जो थे वो उसने व्यर्थ में ही गंवा दिए। तो इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इससे हमें यही शिक्षा मिलती है कि जिस प्रकार से उस किसान को नहीं मालूम था कि वो चमकीले पत्थर इतने अनमोल हीरे हैं, उसी प्रकार से हमें अपने इन श्वासों के बारे में, ये जो हमारी साँसें हैं, हमारा जो जीवन है, इसका, इसकी वैल्यू हमें नहीं मालूम कि ये कितने अनमोल हमारी श्वासें हैं, इसको किस प्रकार से हमें इस्तेमाल करना है। जब हम अपनी श्वासों को सिर्फ खाने पीने सोने में वेस्ट करते हैं तो ये उसी प्रकार जिस प्रकार उस किसान ने हीरों को वेस्ट किया, ये उसी प्रकार का है। हमें अपनी श्वासों को सबसे बेस्ट यूज़ में लेकर आना है। हमें इन प्रश्नों का उत्तर ढूंढना है कि भगवान ने हमें ये जीवन क्यों दिया, हमें ये साँसें किस लिए मिली हैं। तो सबसे बेस्ट यूज़ जो होगा हमारी श्वासों का यही होगा कि हम प्रत्येक सांस में भगवान को याद करें, भगवान का नाम जपें। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो इस प्रकार से जो है हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। हरे कृष्णा।